महान चाणक्य द्वारा रचित चाणक्य नीति। अथ प्रथमोऽध्यायः। प्रणम्य शिरसा देव त्रैलोक्याधिपत प्रभुम। नानाशास्त्रोद्धृत वक्ष्ये राजनीति समुच्चयम्। एक। भावार्थ तीनों लोकों धरती, आकाश, पाताल के अधिष्ठाधिपति प्रभु श्री विष्णु के आगे नतमस्तक हो प्रणाम करके मैं नाना शास्त्रों में वर्णित राजनीति के ज्ञान को सार रूप में बतलाता हूँ। व्याख्या, युगों युगों से ऐसी परंपरा चली आ रही है कि किसी भी शुभ कार्य के निर्विघ्न संपादनार्थ देव वंदन, स्तुति आदि की जाती है। राजनीति के आचार्य चाणक्य ने भी अपने इस नीति ग्रंथ की रचना से पूर्व चराचरपति भगवान विष्णु को नमन किया है तथा इस नीति ग्रंथ को राजनीति समुच्चय नाम दिया है। लेकिन कालांतर में चाणक्य के इस नीति ग्रंथ का मूल नाम लुप्त हो गया और जनसामान्य ने इसे चाणक्य नीति के रूप में अंगीकार किया। ऐसा संभवतः चाणक्य के बढ़ते प्रभाव अवश्य हुआ होगा। इस ग्रंथ में चाणक्य ने राजनीति से संबंधित विविध कर्म ग्रंथों में वर्णित नीतिगत बातों का संकलन या एकत्रीकरण किया है। अधीत्यदम यथाशास्त्रम नरो जानाति सत्तमः। धर्मोपदेश विख्यात कार्य कार्यम शुभाशुभम। दो। भावार्थ, इस नीति ग्रंथ शास्त्र का अध्ययन करने के बाद श्रेष्ठ जनों को ज्ञान हो जाएगा कि धर्म ग्रंथों में किन कार्यों को करने व किन कार्यों को न करने का उपदेश या निर्देश दिया गया है तथा इस बात का भी ज्ञान हो जाएगा कि शुभ क्या है, अशुभ क्या है, पाप क्या है, पुण्य क्या है। व्याख्या, मनुष्य को किसी भी कार्य को करने से पूर्व उस कार्य के बारे में ज्ञान होना परम आवश्यक है। ज्ञान इस बात का कि जो कार्य वह करने जा रहा है उसका परिणाम क्या होगा, वह कार्य उसे करना चाहिए अथवा नहीं करना चाहिए। उस कार्य को करने से वह पुण्य का भागीदार बनेगा या पाप का भागीदार बनेगा। जो श्रेष्ठ जन है अर्थात धर्मग्रंथों का अनुशीलन करते हैं, उन्हें पाप पुण्य अथवा भले बुरे का ज्ञान रहता है, लेकिन आम मनुष्य को ऐसा ज्ञान होना संभव नहीं है। ऐसी स्थिति में यह नीति ग्रंथ उनके लिए उपादेय सिद्ध होगा। इस श्लोक में ऐसा ही भाव है आचार्य चाणक्य का। धर्म अधर्म, पाप पुण्य क्या है, इसको यहाँ थोड़ा समझ लेना आवश्यक है। किसी की हत्या करना पाप है, अधर्म है, लेकिन सत्य के लिए किसी की हत्या कर देना धर्म है। अर्थात परिस्थिति विशेष में किसी की हत्या करना नीतिगत धर्म है। तदहं संप्रवक्ष्यामि लोकानां हितकाम्यया येन विज्ञानमात्रेण सर्वज्ञत्व प्रपद्यते। तीन।